डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो 17 सितंबर 2022 को होने वाले सूर्य महाराज के Rashi Parivartan के बारे में है। सूर्य यानी कि आदित्य हर महीने की तरह इस बार भी Rashi Parivartan कर रहे हैं। एक राशि में करीबन 30 दिन रहते हैं क्योंकि एक दिन में एक डिग्री चलते हैं। तो जब भी उनका Rashi Parivartan होता है तो जीवन में परिवर्तन तो आता ही है। अपनी ही राशि में थे पिछले एक महीने से और अब नीच अभिलाषी हो जाएंगे, यानी कि अपनी नीच की राशि से एक राशि पहले आकर स्थापित हो जाएंगे, यानी कि कन्या राशि में। सूर्य हर जातक की कुंडली में एक महत्वपूर्ण जगह तो लेते ही हैं और ऊपर से हमारे लिए एक प्रत्यक्ष देवता हैं, ऐसे देवता जिनको हम रोज़ देख सकते हैं। तो उनका स्थान परिवर्तन, उनका Rashi Parivartan हम सब के जीवन में बदलाव लाता ही है। अगर हमारे जीवन की बात करें तो इम्यूनिटी के कारक, हमारे जीवन में अथॉरिटी के कारक, गवर्नमेंट के कारक और ऐसी कई चीज़ों के कारक हैं सूर्य महाराज। और उनके राशि के बदलाव से हमारे जीवन में क्या-क्या बदलाव आएगा, इसी पर चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। कहाँ से देखें राशिफल? देखिए, राशिफल ऑब्जर्वर के ऊपर होता है। यदि आपको लग्न से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं लग्न से देख सकते हैं, राशि से भी देख सकते हैं। मेरे हिसाब से लग्न से बेटर रिजल्ट दिए जाते हैं। हर लग्न के साथ मैं उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं सूर्य के इस Rashi Parivartan का, हमेशा की तरह मेष के साथ। मेष के लिए सूर्य महाराज जब कन्या में आएंगे तो छठे भाव में आकर स्थापित हो जाएंगे। छठे भाव के सूर्य अच्छे कहे जाते हैं। छठे भाव के सूर्य काफ़ी अच्छा प्रभाव देते हैं। भौतिक जीवन हो, आपका कोई भी कंपटीशन हो, आपके इवन कार्य क्षेत्र में यदि कुछ विघ्न आ रहे थे उन सबको दूर करने के लिए सूर्य महाराज का छठे भाव में होना बहुत अच्छा है। कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पर पर्टिकुलर ग्रह अच्छा प्रभाव देते हैं, तो उसी तरह से सूर्य का छठा स्थान में होना बहुत अच्छा प्रभाव अवश्य देता है। अगर आपके कुछ गवर्नमेंट से कार्य अटक रहे थे तो इस एक महीने में पूरे कराने का प्रयास कीजिएगा, वो कार्य आपके अवश्य पूरे होंगे। कई जगह सूर्य का यहाँ पे आना धन संपदा लेके आता है, ऐसा लिखा हुआ है। और मैंने कई बार देखा भी है, सूर्य महाराज जिसकी कुंडली में छठे भाव में होते हैं या अगर किसी महत्वपूर्ण समय पर वो छठे भाव में गोचर करते हैं तो धन संपदा आती है, रुका हुआ पैसा आता है। किसी का कोई पैसा अटक गया था, रुक गया था, उस पैसे के वापस आने की उम्मीद भी इस एक महीने में अवश्य बढ़ेगी। क्योंकि सूर्य यहाँ पे है तो थोड़ा एग्रेशन आपके अंदर ज़्यादा रहेगा। वैसे भी क्योंकि मेष की जब हम बात करते हैं तो उनके स्वामी मंगल बनते हैं, वो भी गुस्से वाले ग्रह हैं। और जब छठे भाव में कोई एग्रेसिव प्लेनेट आता है तो व्यक्ति के अंदर फ्रस्ट्रेशन और एग्रेशन दोनों ही आ जाता है। तो आपके साथ भी ऐसा ही दिख रहा है कि जो एक महीना है बहुत कुछ प्राप्त तो करेंगे, लेकिन एग्रेशन आपके अंदर बहुत रहेगा। क्योंकि पंचम भाव के आपके लिए स्वामी हैं, जब वो छठे में जाएंगे तो जो स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं उनका इस पीरियड में आएगा, उनके लिए रिजल्ट उनके फेवर में जाता हुआ दिख रहा है। लेकिन लव लाइफ पर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि पंचम भाव के ही स्वामी हैं और छठे में जा रहे हैं लग्न से, यानी कि लड़ाई झगड़े काफ़ी होंगे। जहाँ तक मैरिड लाइफ की बात है, क्योंकि सप्तम से बारहवें में आ रहे हैं तो प्रभाव तो रहेगा, तो मैरिड लाइफ में फिजिकल कंपैटिबिलिटी की प्रॉब्लम आ सकती है, दूर हो सकते हैं। जहाँ तक जॉब की बात है, जॉब के लिए ये समय बहुत अच्छा रहेगा। मैं कई बार बता चुका हूँ, अर्थ त्रिकोण दो छः दस ये जॉब के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। तो जब अर्थ त्रिकोण में सूर्य आ रहे हैं, यानी कि स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट से संबंधित कुछ जॉब करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा होगा। और जो प्राइवेट जॉब भी करते हैं उनको भी आगे बढ़ने का मौका अवश्य प्राप्त होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पर मिला जुला सा प्रभाव रहेगा। आपके पास काम तो आएगा लेकिन उसमें रुकावटें बहुत आएंगी, क्योंकि सूर्य सब छठे भाव में है। तो अगर रोग की बात करूं तो आपको वायु रोग, वात रोग और एसिडिटी बहुत तंग कर सकती है और इन चीज़ों का आपने ध्यान देना है। तो ओवरऑल तो सूर्य का आपके लिए यहाँ पे आना बहुत अच्छे प्रभाव देता हुआ दिख रहा है। आपको उपाय क्या करना है, केवल गुड़ का दान कर दी कर दीजिएगा, या तो गौशाला में जाकर या किसी मंदिर में, आपके लिए सूर्य महाराज अच्छे रिजल्ट देंगे। हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ, आपके लिए सूर्य महाराज आपके पांचवें स्थान में यानी कि कन्या में आ जाएंगे और एक महीने तक यहीं पे रहेंगे। पंचम के सूर्य मिला जुला प्रभाव देते हैं। कहीं कहीं पे तो इसको बहुत, इस गोचर को बहुत अच्छा बताया गया है, कहते हैं कि यहाँ पे आके सूर्य भाग में वृद्धि करते हैं, लेकिन मैंने देखा है कि मिला जुला प्रभाव देते हैं। क्रोधी हो जाता है व्यक्ति और उसके अंदर ईगो बहुत आ जाता है, और ये एक चीज़ है जो बहुत परेशान व्यक्ति को करता है पर्सनल लाइफ में। आपके कई लोगों से वैचारिक मतभेद होंगे और वो जो वैचारिक मतभेद हैं वो आगे चलकर लड़ाई झगड़ों में बदल सकते हैं, कन्वर्ट हो सकते हैं। क्योंकि सूर्य पंचम में है तो व्यक्ति आ, हो सकता है किसी तीर्थ स्थल पे जाए, और स्पेशली हो सकता है आने वाले एक महीने में आपका किसी शिवजी के तीर्थ स्थल पर, जैसे काशी है या और जगहें हैं, वहाँ पर जाने का आपका कोई प्लान बने, या हो सकता है प्लान बहुत समय से बना रहे हो लेकिन जा नहीं पा रहे हो, तो वो चीज़ अगले एक महीने में संपन्न हो सकती है। आपको किसी भी अच्छे तीर्थ स्थल में, अच्छे तो क्या सारे तीर्थ स्थल ही अच्छे होते हैं, किसी भी तीर्थ स्थल में जाने का मौका प्राप्त हो सकता है। एक चीज़ है कि आपको, आप यदि किसी बड़ी पोजीशन पे हैं अपने करियर में या सोसाइटी में आप रिस्पेक्टेबल पोजीशन में हैं, तो ये जो एक महीना होगा वह लोग जो आपके इस पोजीशन पे होने से चिढ़ते हैं वो आपके खिलाफ कुछ करने का प्रयास कर सकते हैं। तो थोड़ा सा सजग रहिएगा, अपने सेंसेस में रहिएगा। आपके लिए सूर्य महाराज चौथे भाव के स्वामी हैं, फोर्थ हाउस के।
अब फोर्थ हाउस के स्वामी का यानी कि चौथे भाव के स्वामी का पंचम में जाना राजयोग तो बनाता है, लेकिन कहाँ बैठ रहे हैं? बैठ रहे हैं बुध की राशि में और चौथे भाव के स्वामी हैं, यानी कि पर्सनल लाइफ में बहुत सारे मिसकम्युनिकेशन होने वाले हैं और इमोशनली कोई ना कोई आपको इस एक महीने में हर्ट ज़रूर करेगा। पंचम भाव बच्चों का भी स्थान होता है, बच्चों से भी वाद विवाद हो सकते हैं और मानसिक तौर पर उनसे दूरियां बढ़ सकती है। यदि अवॉइड कर सकते हैं तो किसी भी तरह की आपको आर्ग्यूमेंट को अवॉइड करना है, क्योंकि पंचम भाव प्यार के लिए भी देखा जाता है बहुत हद तक, बाकी सब भी देखते हैं, लेकिन जब सिर्फ गोचर की बात करते हैं तो पंचम भाव को सबसे पहले देखेंगे। अब यहाँ पे सूर्य है और नीच अभिलाषी हैं, यानी कि रिलेशनशिप के लिए अच्छा नहीं होगा। जिनका रिलेशनशिप ऑलरेडी प्रॉब्लम्स के थ्रू जा रहा था, ब्रेकअप तक बात पहुँच सकती है। मैरिड लाइफ के लिए इतना नकारात्मक प्रभाव नहीं रहेगा, ठीक ठाक रहेगा। जॉब की बात कर लेते हैं, जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स होने वाली हैं, क्योंकि दसवें से अष्टम में जाने वाले हैं। आपके बॉसेस, आपके कलीग्स आपके खिलाफ कुछ ना कुछ करेंगे और उससे आप परेशान अवश्य होंगे। जहाँ तक बिजनेस की बात है, बिजनेस में अच्छा समय है, कोई नया ऑफर आपको प्राप्त हो सकता है। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा। जो थोड़े ऐसे ग्रह होते हैं जो नकारात्मक पोजीशन में होते हैं, वो आज के समय में कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छे रिजल्ट दिलवा देते हैं। तो ऐसा ही दिख रहा है आपके लिए, स्टूडेंट्स के लिए ये समय अच्छा रहेगा। ओवरऑल मिला जुला सा दिख रहा है आपके लिए यहाँ पे आना सूर्य महाराज का। उपाय क्या करना है आपको? सूर्य देवता को जल अर्पण करना है, उस जल में थोड़े से काले तिल मिला लेने हैं और उसके बाद जल अर्पण करना है और उसके बाद आदित्य हृदय स्तोत्र को आपने दो बार सुनना है। अगर पाठ कर सकते हैं तो एक बार कर लीजिए। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आपके चौथे स्थान में यानी कि कन्या राशि में आ जाएंगे और एक महीने तक यहीं पर व्यतीत करेंगे अपना समय। अब सूर्य जब चौथे में आते हैं तो मिले जुले प्रभाव देते हैं। सबसे पहले तो दिग्बल लूज कर जाते हैं, क्योंकि दसवें स्थान में दिग्बल ही होते हैं, यहाँ पर आकर दिग्बल एकदम लूज कर जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम क्या होती है? ये प्रॉब्लम ये है कि आपकी अथॉरिटी अपने जीवन में चली जाएगी, लोग आपकी सुनना थोड़ा कम कर देंगे, आपके डिसीजंस पर सवाल उठाना शुरू कर देंगे। अगर आप किसी बड़ी पोजीशन पे काम भी करते हैं तो भी आपकी ज़्यादा सुनी नहीं जाएगी। थोड़ा व्यक्ति क्रोधी होता है यहाँ पर आकर, जब सूर्य आते हैं तो क्रोधी बनाते हैं और इसके साथ ही ईगो बहुत बढ़ जाता है और उसमें से ज़्यादातर फेक ईगो होता है, फॉल्स ईगो होता है कि मैं ही सब कुछ हूँ, मैं ही सर्वोत्तम हूँ। और जब व्यक्ति में ऐसी भावना आने लग जाती है तो गलतियाँ करता है। सूर्य जब यहाँ पे आते हैं तो व्यक्ति को थोड़ी चोट दिलाते हैं, मतलब कि शारीरिक चोट, आपको इंजरी हो सकती है कहीं से गिरने से या आपकी आपको कुछ लग सकता है, उसके कारण आपको चोट लग सकती है। तो इस चीज़ का तो आपने ध्यान देना है, क्योंकि चौथे भाव में है आपका अपने वाहन पर खर्चा होगा, कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी और उस पर खर्चा आपको करना पड़ेगा और आपको अपने घर की मरम्मत पर भी थोड़ा बहुत खर्चा करना पड़ सकता है। आपके लिए सूर्य तीसरे भाव के स्वामी हैं। अब तीसरे भाव के स्वामी चौथे में आ रहे हैं, यानी कि आपका अपने घर के लोगों के साथ थोड़ा मिसकम्युनिकेशन हो सकता है, कम्युनिकेशन गैप आ सकता है। आपकी सुनेंगे कम, जैसा मैंने शुरू में कहा था, और जब वो कम सुनेंगे तो आप थोड़ा फ्रस्ट्रेट रहेंगे और वो फ्रस्ट्रेशन किसी पे निकलेगी और उसके बाद आपके झगड़े होंगे अपने घर वाले लोगों से ही। इसीलिए यहाँ पे जब सूर्य आते हैं तो मिला जुला प्रभाव देते हैं, और क्योंकि तीसरे भाव के स्वामी हैं तो साफ बता रहा है कि फैमिली लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम्स आ सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, समय ठीक ठाक रहेगा। मैंने कहा दिग्बल लूज़ कर दिया है तो कार्य क्षेत्र में प्रॉब्लम्स आएंगी, अथॉरिटी को लेकर बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। जो बड़ी पोस्ट पे है स्पेशली उनके लिए ये महीना थोड़ा प्रॉब्लमेटिक जाएगा, मुश्किल जाएगा। बिजनेस के लिए फिर भी सही है, कुछ ना कुछ आपको प्राप्त होगा, आप आगे बढ़ पाएंगे। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है, लेकिन थोड़ी प्रॉब्लम के साथ। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, क्योंकि पंचम से बारहवें में बैठ रहे हैं, यानी कि इमोशंस एक दूसरे के मैच नहीं होंगे और उसके कारण कई जगह पर वैचारिक मतभेद आपके एक दूसरे के साथ हो सकते हैं। मैरिड लाइफ की जहाँ तक बात है, सब कुछ ठीक रहेगा, फिर भी एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आपके अंदर आएगा कि मैं बेटर हूँ अपने लाइफ पार्टनर से, मैं ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता हूँ या करती हूँ, और इस चीज़ के कारण प्रॉब्लम्स आ सकती है। जहाँ तक सेहत की बात है, जिनको चेस्ट संबंधित कोई भी रोग है, कफ बहुत बनता है, उनके लिए महीने में प्रॉब्लम्स थोड़ी स्पेशली ज़्यादा बढ़ने वाली है। आपको उपाय क्या करना है, आपको किसी भी शिव मंदिर में जाकर महादेव पर ग्यारह बेलपत्र अर्पण करके ओम नमः शिवाय का एक सौ आठ बार जाप करना है, आपके लिए अच्छे रिजल्ट अवश्य आएंगे। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आ जाएंगे आपके तीसरे स्थान में, यानी कि कन्या राशि में, एक महीने तक यहीं पे गोचर करेंगे। सूर्य का तीसरे भाव में आना वैसे अच्छा होता है। तीसरा स्थान है तीन, छः, दस, ग्यारह, यहाँ पे यूजुअली अच्छे प्रभाव देते हैं गोचर के हिसाब से। यहाँ पे जब सूर्य आते हैं तो कई शास्त्रों में लिखा होता है कि व्यक्ति श्री युक्त हो जाता है। श्री मतलब लक्ष्मी माता, तो कुछ ना कुछ प्राप्त अवश्य करेंगे, वो पैसा हो, मान सम्मान हो। देखिए, लक्ष्मी माता केवल धन के रूप में नहीं आती, अष्टलक्ष्मी कहा जाता है, तो कुछ ना कुछ लक्ष्मी का स्वरूप अवश्य प्राप्त करेंगे। लेकिन धनयुक्त व्यक्ति अवश्य बनता है जब तीसरे में सूर्य आते हैं। तो धनयुक्त कैसे बन सकते हैं? हम जो जॉब करते हैं, हो सकता है उनको कुछ इंसेंटिव ज़्यादा मिल जाए, बिजनेस में प्रॉफिट हो जाए, इन्वेस्टमेंट आपने करी थी वहाँ से प्रॉफिट आ जाए, मतलब कि कहीं ना कहीं से पैसा अवश्य आएगा। आपके अंदर एक ऊर्जा रहेगी सकारात्मक और काफ़ी प्रभावी या कहिए प्रभावित करने वाली आपकी पर्सनैलिटी और आपकी स्पीच रहेगी।
लेकिन हाँ, यहाँ पे जब सूर्य आते हैं तो अपने भाई बहनों से, अपने दोस्तों से दूर कर देते हैं। कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है कि आप उनसे थोड़ा वैचारिक तौर पर दूर चले जाएं कुछ समय के लिए, जब तक सूर्य एक महीने के लिए यहाँ पे है। तो इस चीज़ से थोड़ा बच के रहेगा, इस चीज़ के लिए ध्यान रखेगा। अदरवाइज़ तो सूर्य का यहाँ पे आना बहुत अच्छा होता है, आपकी कई इच्छाएं अवश्य पूरी होंगी। आपके लिए सूर्य धन स्थान के स्वामी हैं। अब धन स्थान के स्वामी अपने से दूसरे में जा रहे हैं, यानी कि पैसा अवश्य आएगा। कैसे आएगा? अपनी मेहनत से आएगा, अपने प्रयासों से आएगा। तो प्रयासों को कम मत कीजिएगा, बहुत सारा पैसा, बहुत सारा धन आप इस एक महीने में अवश्य कमा सकते हैं। अच्छा महीना दिख रहा है आपके लिए। जीवन आपका आगे बढ़ेगा। यहाँ से बैठकर वो नवम स्थान को भी देखेंगे जो भाग्य का स्थान है, और धन स्थान के स्वामी भाग्य स्थान को देखेंगे, यानी कि भाग्य का भी भरपूर जोर रहेगा आपको पैसा कमाने की में हेल्प करने के लिए। अच्छा समय है, तभी मैं कह रहा हूँ लाभ उठाइएगा। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है क्योंकि पंचम से ग्यारहवें में है तो कुछ ना कुछ लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, उनके लिए भी अच्छा है, नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है और रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ रही थी तो वो भी बहुत हद तक सॉल्व हो सकती है। मैरिड लाइफ मिली जुली रहेगी, वैसे सब कुछ सही रहेगा, लेकिन विचार कई जगह एकदम मैच नहीं करेंगे और इसके कारण प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो ओवरऑल आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। सेहत की बात करें तो गले के रोग तंग करेंगे। थायराइड यदि आपको है तो थोड़ा सा दिक्कत वो आपको दे सकता है। उपाय क्या करना है? आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। उस जल में आपको शुद्ध गाय का दूध और कुछ गेहूं के दाने मिला लेने हैं। जल अर्पण करने के बाद आपको सूर्य चालीसा का तीन बार पाठ करना है। कहते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आपके धन स्थान में यानी कि द्वितीय भाव में आ रहे हैं, दूसरे स्थान में आ रहे हैं। Kanya Rashi में एक महीने तक यहीं पे गोचर करेंगे। दूसरे स्थान में सूर्य महाराज का आना अच्छा ही होता है कई चीज़ों के लिए, और थोड़ी बहुत चीज़ों के लिए थोड़ा नकारात्मक भी हो सकता है। यहाँ पे जब सूर्य आते हैं तो कई जगह ऐसा शास्त्र कहते हैं कि व्यक्ति भाग्यशाली होता है, और मैंने देखा भी है कि कभी-कभी यहाँ पे गोचर करना सूर्य देवता का व्यक्ति के भाग्य में वृद्धि करता है और उसके कार्य बनना शुरू हो जाते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन कुटुंब स्थान है और कुटुंब स्थान में कोई जब एग्रेसिव प्लेनेट आता है तो प्रॉब्लम्स आती है। आपका अपने घर वालों से झगड़ा हो सकता है, आपका अपने घर वालों से छोटी-छोटी बात पर थोड़ा झगड़ा, थोड़ी बहस, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं जो आगे चलकर इस महीने में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती हैं। कुटुंब स्थान है, घर में किसी की तबीयत भी बिगड़ सकती है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा।
ये वाणी का स्थान भी है, तो जब कोई एग्रेसिव प्लेनेट यहाँ पे आता है तो वाणी में भी अपने आप एग्रेशन आ जाता है और इसके कारण भी आपका कई लोगों से वाद विवाद हो सकता है। तो यदि थोड़ा राशिफल में बिलीव करते हैं तो आने वाले एक महीने में अपनी वाणी पर बहुत कंट्रोल करिएगा, अपने शब्दों पर और शब्दों के चयन पर कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ पे भी लगे कि यहाँ पे आर्ग्यूमेंट हो सकता है, अपने आप को वहाँ से निकाल लीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आपके लिए सूर्य महाराज लग्न के स्वामी हैं, राशि के स्वामी हैं और धन स्थान में अपने से दूसरे स्थान में जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये बहुत अच्छा धनयोग बनता है। तो पैसा तो आपके पास आएगा और यहाँ से बैठकर अष्टम को देख रहे हैं, यानी कि अचानक से पैसा आ सकता है। ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ दिख रही है। बस वाणी पर कंट्रोल रखिएगा, वो एक चीज़ है जो थोड़ा नकारात्मक प्रभाव दे सकती है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक ठाक रहेगा सब कुछ। यदि प्रॉब्लम्स चल रही थी तो सॉल्व हो सकती हैं। इवन रिलेशनशिप को शादी की तरफ लेके जाने के लिए भी अच्छा समय है। वैवाहिक जीवन पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि सप्तम से अष्टम में है, ये थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट आपके लिए कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा समय है, आगे बढ़ पाएंगे, प्रमोशन के चांसेस बढ़ पाएंगे। बिजनेस के लिए मिला जुला समय है, गवर्नमेंट की तरफ से कोई प्रॉब्लम आप झेल सकते हैं। तो आपके लिए ज़्यादातर तो सकारात्मक ही दिख रहा है यहाँ पे सूर्य महाराज का आना। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको आँखों के बहुत रोग तंग कर सकते हैं। आपको उपाय क्या करना है, आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। उस जल में किसी भी फूल की कुछ पंखुड़ियाँ डाल लेनी है, गुलाब की डाल सकते हैं, गेंदे की फूल की डाल सकते हैं, जो भी अवेलेबल हो। साथ ही में आपने उसमें थोड़ा गंगा जल भी डालना है। उस जल से आपको सूर्य देवता को अर्घ देना है, उनको जल अर्पण करना है। और फिर ये करने के बाद आपको सूर्य चालीसा का 3 बार पाठ करना है। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए सूर्य आपके प्रथम स्थान में ही आ जाएंगे, कन्या राशि में। एक महीने तक यहीं पे गोचर करेंगे। सूर्य का लग्न में आना अच्छा प्रभाव भी देता है, बुरा प्रभाव भी देता है। अच्छा प्रभाव, जीवन में अथॉरिटी आएगी, कंट्रोल आएगा, प्रभाव रहेगा आपका, आपकी वाणी में, आपकी बॉडी लैंग्वेज में एक प्रभाव दिखेगा जो कि कई जगह आपकी हेल्प करेगा। लेकिन जब सूर्य लग्न में आते हैं तो अपनों से दुख मिलता है। तो आपके भाई बहनों से, बंधुओं से, इवन कई जगह मैंने देखा है माता पिता से भी जो एक्सपेक्टेशंस होती है वहाँ पर वो पूरे नहीं उतरते और इस कारण से व्यक्ति को दुख का भोग होता है। तो इसीलिए सूर्य का यहाँ पे आना मिला जुला प्रभाव देता है। सूर्य जब लग्न में आते हैं तो व्यक्ति को रोग लगते हैं, रोगग्रसित होता है व्यक्ति। वात, पित्त, कफ तीनों तरह के रोग, आयुर्वेद इन तीन चीज़ों पर ही आधारित है। कोई भी बीमारी हो वो इन तीनों से ही होकर गुजरती है, इन तीनों के थ्रू ही होती है। वात, पित्त, कफ तो ऐसा कहा जाता है, ऐसा शास्त्रों में लिखा है और मेरा एक्सपीरियंस भी ये है कि सूर्य जब लग्न में आते हैं या स्थापित होते हैं तो इन तीनों में से कोई ना कोई रोग उसको ज़्यादा रहता ही है और भले ही बहुत तबीयत ना बिगड़े लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं रहती हेल्थ वाइज। आपके लिए सूर्य बारहवें स्थान के स्वामी हैं। अब बारहवें स्थान के स्वामी लग्न में आ रहे हैं, ये भी इंडिकेट यही कर रहा है कि सेहत थोड़ी सी बिगड़ सकती है। हॉस्पिटल्स का स्थान है, हो सकता है अपने लिए या अपने किसी परिवार के सदस्य के लिए आपको अस्पताल के चक्कर लगाने पड़े। सेहत तो बिगड़ेगी, सेहत का ध्यान दीजिएगा। अब क्योंकि बारहवां स्थान है तो खर्चे भी बढ़ेंगे, लेकिन क्योंकि लग्न में बैठे हैं तो खर्चे ज़रूरती चीज़ों पे ही होंगे, गैर ज़रूरी चीज़ों पे नहीं होंगे। लेकिन हाँ, ऐसे खर्चे होंगे जिनको आप टाल नहीं सकते और क्योंकि अनएक्सपेक्टेड होंगे तो व्यक्ति को प्रॉब्लम तो होती ही है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक ठाक समय रहेगा, कम्युनिकेशन गैप बहुत आएंगे लेकिन संभल जाएगा। वैवाहिक जीवन पर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है जब लग्न में आते हैं, क्योंकि सप्तम को सीधा देखते हैं और सूर्य मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छे ग्रह नहीं माने जाते, इसीलिए मैरिड लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम्स आ सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा समय है क्योंकि दसवें भाव से चौथे में है, यानी कि ठीक ठाक रहेगा करियर के लिए। बिजनेस के लिए भी ये समय अच्छा दिख रहा है। जो लोग बाहर से संबंधित बिजनेस इवन एमएनसी आदि में जॉब करते हैं उनके लिए कि समय बहुत अच्छा है। तो मिला जुला सा ओवरऑल प्रभाव दिख रहा है। सेहत के हिसाब से आँखों के रोग अवश्य तंग करेंगे, थोड़ा ध्यान दीजिएगा अपनी आँखों का। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है और जल अर्पण करने से पहले उसमें एक जायफल का दाना डाल लीजिएगा और थोड़ी सी हल्दी, और इस जल से आपको सूर्य देवता को अर्घ देना है, उनको अर्पण करना है। और अर्पण करने के बाद आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज बारहवें स्थान में आ जाएंगे। बारहवें स्थान में सूर्य मिला जुला सा प्रभाव देते हैं। वैसे एक तुला ऐसा लग्न है, एक एक्सेप्शन है जिनके लिए सूर्य महाराज बारहवें स्थान में अच्छा प्रभाव देते हैं। केवल ये एक्सेप्शन है तुला के लिए। तो यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में आप देखेंगे कि बारहवें स्थान में सूर्य है तो ज़्यादातर वह व्यक्ति अच्छी पोजीशन पे अपने जीवन में पहुंचता ही है, क्योंकि जैसा मैंने कहा सबके लिए नहीं है, लेकिन तुला के लिए ये एक एक्सेप्शन है। शास्त्रों में भी कई जगह पे वर्णित है। सूर्य जब बारहवें में आते हैं तो कई तरह के लाभ भी हो सकते हैं। कहाँ से लाभ हो सकते हैं? बाहर से, देश के बाहर से। क्यों? क्योंकि आपके लिए वो लाभ स्थान के स्वामी हैं और बैठे हैं बारहवें स्थान में, यानी कि फॉरेन का स्थान, तो ये आपके लिए अच्छा है। कोई आपका कोर्ट केस आदि चल रहा हो उसमें विजय आपको प्राप्त होगी। कई जगह ऐसे लिखा गया है शास्त्रों में और मैंने देखा भी है कि सूर्य जब गोचर करते हैं बारहवें स्थान में तो कभी-कभी व्यक्ति का केस उनके पक्ष में चला जाता है। तो अगर आपका कोई लीगल केस चल रहा है, कोई लीगल कार्रवाई चल रही है, तो वो चीज़ें आपके पक्ष में जा सकती है। अकस्मात धन लाभ के भी योग बनते हैं जब सूर्य महाराज यहाँ पे आते हैं, लेकिन गवर्नमेंट से प्रॉब्लम आ सकती है। हो सकता है कोई नोटिस आ जाए, हो सकता है कोई काम आपका अटक जाए और वो काम यदि आपका अटक गया तो थोड़ा लंबे टाइम के लिए खिंच सकता है। जैसा मैंने कहा कि सूर्य आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी हैं, बारहवें में बैठे हैं, तो जो लोग एमएनसी आदि में काम करते हैं उनके प्रमोशन के भी चांसेस महीने में प्राप्त हो सकते हैं या फिर उनके ट्रांसफ़र के योग बन सकते हैं। हो सकता है प्रमोशन के साथ ट्रांसफ़र भी हो और ट्रांसफ़र उन लोगों की होगी जो चाहते थे कि ट्रांसफ़र हो, यानी कि इच्छा के विरुद्ध नहीं होगी, इच्छा के साथ ही होगी और उस ट्रांसफ़र से आपको भी बहुत फ़ायदा मिलेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है उसके लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि पंचम से आठवें में आ रहे हैं, यानी कि लव लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी, ब्रेकअप तक बात पहुंच सकती है। मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में मिला जुला प्रभाव है, सप्तम से छठे में है, यानी कि लड़ाई झगड़े तो होंगे लेकिन फिर भी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए भी थोड़ा नकारात्मक तो नहीं कहूँगा लेकिन मिला जुला सा रहेगा, कंसिस्टेंसी नहीं रहेगी आपके पास और वो प्रॉब्लम देगी। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाना चाहते थे उनके कार्य अटक सकते हैं और वो थोड़ा परेशान हो जाएंगे। तो सूर्य देवता मिले जुले प्रभाव आप पर दे रहे हैं, आपके लिए दे रहे हैं। सेहत की जहाँ तक बात है, पैरों में दर्द रहेगा, पैरों में चोट लग सकती है, स्लीप डिसऑर्डर तक तंग कर सकते हैं। उपाय क्या करना है, आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। उस जल में आपको थोड़ा सा चंदन का तेल डाल लेना है और जल अर्पण के बाद करने के बाद आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आपके ग्यारहवें स्थान में यानी कि Kanya Rashi में आ जाएंगे और एक महीने तक यहीं पे रहेंगे। ग्यारहवां स्थान एकादश स्थान, काम त्रिकोण का सबसे स्ट्रॉन्ग स्थान और इच्छा पूर्ति का स्थान। यहाँ पे ऑलमोस्ट हर ग्रह ही अच्छा प्रभाव देता है भौतिक जीवन में। और सूर्य महाराज का तो ये एक स्पेशल स्थान है जहाँ पर बहुत सारे अच्छे प्रभाव देते हैं, कई इच्छाएं पूरी करते हैं। यहाँ पर जब सूर्य महाराज आते हैं तो धन प्राप्त होता है, धन प्राप्ति का योग बनता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। दूसरा, कई शास्त्रों में ये लिखा है और मैंने भी देखा है कि जब सूर्य यहाँ पे आते हैं तो वाहन का सुख प्राप्त होता है। तो ऐसे लोग वृश्चिक लग्न या राशि के जो वाहन प्राप्त करना चाहते थे लेकिन उनको कोई सही ऑफ़र नहीं मिल रहा था या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, उनके लिए एक महीना बहुत महत्वपूर्ण है, उनको वाहन का सुख प्राप्त हो सकता है।
गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छा है, मतलब कि जो लोग गवर्नमेंट जॉब चाह रहे थे, प्राप्त करना चाह रहे थे, उनके लिए पूरा एक महीना बहुत अच्छा रहेगा। आपका ध्यान एंटरटेनमेंट की तरफ काफ़ी जाएगा। कुछ भी ऐसा जो आर्टिस्टिक होता है, जिसमें कलात्मक कुछ होता है, उन चीज़ों के प्रति आपका थोड़ा झुकाव रहेगा और ये जीवन में होना भी चाहिए। मेरे हिसाब से जीवन के जो नौ रस हैं उनको समय समय पर हमको अपने जीवन में स्थान देना चाहिए। तो एंटरटेनमेंट के लिए समय अवश्य निकालिएगा इस एक महीने में। आपके लिए सूर्य दसवें स्थान के स्वामी हैं और लाभ स्थान में बैठे हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र से लाभ होगा, करियर में लाभ प्राप्त होगा, करियर में प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं, सैलरी इंक्रीज़ के चांसेस बन सकते हैं, इंसेंटिव्स बढ़ने के चांसेस बन सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा है। सूर्य महाराज यहाँ से बैठकर पंचम भाव को देखेंगे, यानी कि स्टूडेंट्स के लिए भी ये जो <clears throat> एक महीने का समय रहेगा बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इच्छा के भाव में बैठे हैं, यानी कि स्टूडेंट्स की इच्छाएँ पूरी हो सकती है और स्टूडेंट्स की इच्छाएँ यूजुअली उनके एग्ज़ाम में पास होना या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में गो थ्रू होना या फिर उसका अच्छा रिजल्ट प्राप्त करना ही होती है। तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये जो एक महीने का समय है बहुत अच्छा दिख रहा है। सबसे अच्छा इसका इम्पैक्ट आपके करियर पर ही पड़ता हुआ दिख रहा है, क्योंकि मैंने कहा दसवें स्थान के स्वामी लाभ स्थान में है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, ईगो क्लैशेस काफ़ी होंगे। मैरिड लाइफ के लिए ठीक ठाक है। अगर प्रॉब्लम्स चल रही थी तो अपने घर के बड़ों के साथ थोड़ा बैठकर चीज़ों को सुलझाने का प्रयास करेंगे तो आपके हक में ही रिजल्ट अवश्य आएगा, यानी कि चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। तो आपके लिए यूजुअली तो सूर्य महाराज अच्छे ही प्रभाव देते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, सेहत पर खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लोअर बॉडी में अचानक से कोई प्रॉब्लम हो सकती है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के कारण भी <clears throat> थोड़ी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। आपको उपाय क्या करना है, आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। जल अर्पण करने से पहले उस जल में थोड़ा सा सिंदूर मिला लीजिएगा और उसके बाद जल अर्पण कीजिएगा। और जल अर्पण करने के बाद आपको ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आ जाएंगे आपके दसवें स्थान में यानी कि Kanya Rashi में, और एक महीने तक यहीं पे रहेंगे। दसवां स्थान सूर्य का एक प्रिय स्थान है क्योंकि यहाँ पे दिग्बली होते हैं, डायरेक्शनल स्ट्रेंथ जिसको इंग्लिश में कहते हैं, हर ग्रह की होती है, सूर्य के दसवें घर में होती है। तो व्यक्ति के जीवन में अथॉरिटी आती है। अब आपके लिए एक महीने दसवें स्थान में गोचर करेंगे तो अथॉरिटी आएगी। आपके हाथों कई कार्य संपन्न होंगे, शुभ कार्य। अब शुभता वो तो जीवन में पर्टिकुलर व्यक्ति के शुभ क्या है अशुभ क्या है उस पर डिपेंड करता है, यानी कि आपके जीवन में जो शुभता बढ़ाएंगी चीज़ें वो आपके हाथों से संपन्न होंगी।
प्रॉपर्टी के स्थान को देख रहे हैं, यानी कि इस महीने प्रॉपर्टी का लाभ हो सकता है, प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है। से लाभ अर्थात अर्थात कोई प्रॉपर्टी आपकी बिक जाएगी, प्रॉफिट देके जाएगी, या फिर किराए पर भी चढ़ सकती है, रेंट पर, लीज पर चढ़ सकती है। दसवें स्थान के जो सूर्य होते हैं वो जीवन में बहुत सकारात्मकता भर देते हैं। सूर्य एक ऊर्जात्मक ग्रह है, सकारात्मक ग्रह है। हम लोग अगर सूर्य को, सूर्य महाराज को एक दिन ना देखें तो हमारा जीवन नीरस सा होने लग जाता है। जो लोग इंडिया में नहीं रहते, विदेशों विदेशों में रहते हैं, जहाँ पर कुछ कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पर सूर्य महाराज देखने को ही नहीं मिलते, उन लोगों से पूछिए कि वो कितना मिस करते हैं सूर्य को देखना। तो अब आपके दसवें स्थान में है, दिग्बली है, यानी कि जीवन में सकारात्मकता बढ़ जाएगी और हर कार्य में सकारात्मकता आएगी। रुके हुए कार्य बनना शुरू हो जाएंगे, अपने आप रास्ते मिलना शुरू हो जाएंगे, उलझनों से निकलने का मौका आपको प्राप्त होगा। बहुत अच्छा दिख रहा है यहाँ पे सूर्य महाराज का आपके लिए दसवें स्थान में आना। कुछ ना कुछ बहुत अच्छा आपको अवश्य देके जाएंगे, क्योंकि दसवें स्थान में है, दिग्बली है। अगेन मैं बता रहा हूँ, जॉब के कंसर्न में भी कुछ अच्छा हो सकता है, नई जॉब प्राप्त हो सकती है, करियर में प्रमोशन मिल सकता है, सैलरी इंक्रीज हो सकती है। आपके लिए नवम स्थान के स्वामी है सूर्य, जो कि एक त्रिकोण स्थान है, भाग्य स्थान है। भाग्य स्थान के स्वामी दसवें स्थान में कई बार बता चुका हूँ, कर्म धर्माधिपति योग बनता है, यानी कि भाग्य का साथ मिलेगा कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए। अगर कुछ वाद विवाद की स्थिति चल भी रही थी बॉसेस के साथ, वो भी दूर हो जाएगी, तो ये भी आपके लिए अच्छा दिख रहा है। लव लाइफ पर थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट रहेगा, बातचीत में प्रॉब्लम हो सकती है, समझ नहीं आएगा क्या कह रहे हैं, क्या सुन रहे हैं। मैरिड लाइफ में ईगो क्लैशेस बहुत होंगे, जिसके कारण प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा हो सकती हैं। जहाँ तक बिजनेस की बात है, उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। कुछ ना कुछ सकारात्मक आपके बिजनेस में हो सकता है, कोई नए ऑफर, कोई नए ऑर्डर्स आपके पास आ सकते हैं जो आपके बिजनेस को आगे लेके जाएंगे। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में बहुत दर्द रहेगा, नसों की प्रॉब्लम तंग कर सकती है, लोअर बैक में काफ़ी दर्द रह सकती है। उपाय आपको क्या करना है, आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। जल अर्पण करने से पहले उस जल में कुछ इलायची के दाने डाल लीजिएगा और उसके बाद जल अर्पण करना है। और जल अर्पण करने के बाद आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप और ओम नमः शिवाय का 27 बार जाप करना है। चलते हैं मकर यानी कि कैप्रिकॉन की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आ जाएंगे आपके नवम स्थान में, नाइन्थ हाउस में। यहाँ पे मिला जुला प्रभाव देते हैं। कई जगह जैसे आपने भी सुना होगा कि सूर्य यहाँ पे होते हैं तो पितृदोष लगता है। जब सूर्य यहाँ पे आते हैं तो पिताजी से, घर के बड़ों से संबंध में विकार आता है, मानसिक मतभेद, वैचारिक मतभेद होना शुरू हो जाते हैं और दूरियां आ जाती हैं। तो जो अगला एक महीना है, अवॉइड करें अपने से बड़ों से आर्गुमेंट्स, बहस, इन सब चीज़ों को अवॉइड करें। जहाँ काम करते हैं वहाँ पे भी अपने बॉसेस से, अपने सीनियर से आपके वाद विवाद हो सकते हैं। आपकी वाणी लोगों को अच्छी नहीं लगेगी क्योंकि आप बहुत सत्य बोलेंगे। जब सूर्य नवम में आते हैं तो व्यक्ति बहुत सत्य बोलता है और आज के जीवन में जो व्यक्ति सत्य बोलता है हंड्रेड परसेंट, वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाता है क्योंकि लोगों को सच सुनना पसंद नहीं है। इसलिए थोड़ा सा डिप्लोमेटिक रहेंगे, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे जब सूर्य आते हैं तो किसी तीर्थ स्थल का दर्शन करवाते हैं या घर में कोई धार्मिक अनुष्ठान करवाते हैं, तो दोनों की ही अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास है। इस चीज़ का लाभ उठाइएगा। हमारा देश सनातन धर्म का देश है जहाँ पर तीर्थ स्थल अनुष्ठानों की कोई कमी नहीं है और इनसे जीवन में सकारात्मकता ही आती है, तो इस मौके का लाभ अवश्य उठाइएगा। आपके लिए आठवें भाव के स्वामी हैं, नवम में जा रहे हैं। दोबारा यही बता रहा है कि घर के बड़ों से, पिताजी से, पिता पक्ष के लोगों से, मतलब कि जो आपके पिताजी के साइड के लोग हैं, चाचा ताए, उनके साथ भी थोड़ा विरोधाभास हो सकता है। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को लेकर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। भाई बहनों से संबंधों में विकार आ सकता है क्योंकि अष्टम के स्वामी नवम में बैठकर तीसरे को भी देख रहे हैं। लव लाइफ पर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, अनिश्चितता आएगी, वैवाहिक जीवन में कम्युनिकेशन गैप आएंगे। जैसा मैंने कहा, सच बोलने के कारण प्रॉब्लम्स होंगी, उसका एक इम्पैक्ट वैवाहिक जीवन पर भी पड़ेगा। करियर में भी प्रॉब्लम्स आती हुई दिख रही हैं, स्पेशली बॉसेस के साथ, मैनेजमेंट के साथ। जो लोग बिजनेस करते हैं बस उनके लिए थोड़ा सा अच्छा रहेगा क्योंकि बिजनेस में कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। तो ओवरऑल सूर्य महाराज का यहाँ पे आना मिला जुला प्रभाव ही दे रहा है। स्टूडेंट्स की बात नहीं की, स्टूडेंट्स के लिए भी अच्छा है क्योंकि पंचम से पंचम में बैठे हैं तो जिनका कोई गवर्नमेंट एग्जाम है उनके लिए अच्छा होगा। सेहत की जहाँ तक बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी, हड्डियों की प्रॉब्लम तंग करेगी। उपाय क्या है? आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। जल अर्पण करने से पहले उसमें कुछ सफ़ेद सफ़ेद तिल और काले तिल के दाने मिला लीजिएगा। जल अर्पण करने के बाद आपको सूर्य चालीसा और शिव चालीसा दो दो बार पाठ करना है। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आठवें स्थान में कन्या राशि में लग्न से अष्टम में आके बैठ जाएंगे। एक ऐसा स्थान है जहाँ पे सूर्य महाराज बहुत कंफर्टेबल नहीं रहते। जो प्रकाशित ग्रह हैं दोनों, सूर्य और चंद्रमा, अष्टम में आकर बलहीन हो जाते हैं। कई तरह की प्रॉब्लम्स आती है और वह प्रॉब्लम्स आपके जीवन में भी रिफ्लेक्ट करती हैं। बुद्धिमत्ता में कमी आती है, कई शास्त्र ऐसा कहते हैं। मतलब इसका ये है, एकदम लिटरल सेंस में नहीं लेना चाहिए जो शास्त्रों में लिखा है।
आपके जो डिसीजन मेकिंग है उसमें प्रॉब्लम होती है, डिसीजन मेकिंग गलत होती है और सही विश्लेषण करके नहीं ले पाते डिसीजन, और उसके कारण प्रॉब्लम्स आती हैं। अपनों से वियोग होता है, यानी कि संबंधों में प्रॉब्लम आती है। जो डिसीजंस वाली बात है वो सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि वहाँ पे बहुत हद तक आपके जीवन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। फाइनेंशियल स्पेशली कोई डिसीजन है उसको तो लेने से बचिएगा। अगर लेना ही पड़ रहा है आपको इस समय में तो बहुत ही देखभाल कर, बहुत ही सोच विचार कर, किसी से सलाह लेकर वो फाइनेंशियल निर्णय लीजिएगा। सेहत के लिए सूर्य महाराज का यहाँ पे आना बिल्कुल अच्छा नहीं होता। इम्यूनिटी में कमी आएगी और कोई इन्फेक्शन आपको कैच कर सकता है और ओवरऑल हेल्थ थोड़ी बिगड़ सकती है। यहाँ से बैठकर दूसरे स्थान को भी देखेंगे तो पैसे की स्थिति भी बहुत स्टेबल नहीं रहेगी, वाणी में भी कड़वाहट आ सकती है। आपके लिए सप्तम भाव के स्वामी है, सप्तम भाव शादी का स्थान अष्टम में जा रहे हैं। शादी में प्रॉब्लम आ सकती है, शादी की बात चल रही थी उसमें प्रॉब्लम आ सकती है, मैरिड लाइफ में बहुत हद तक प्रॉब्लम आएगी। कोई ऐसा कार्य करते हैं जिसमें आप बहुत पॉपुलर हैं, आप पॉलिटिक्स में हैं, आप सोशल वर्क करते हैं, सोशल मीडिया से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र रचने का प्रयास करेंगे, आपको बदनाम करने का प्रयास करेंगे। थोड़ा सा इस चीज़ को लेकर सचेत रहिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, कुछ चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन वो पॉजिटिव चेंजेस होंगे, लेकिन हाँ, हैंडल करने में आपको थोड़ी परेशानी होगी। बिजनेस के लिए ठीक ठाक है, बिजनेस में लाभ होगा। लव लाइफ के लिए भी ठीक ठाक है, कहीं ना कहीं इमोशनल कंपैटिबिलिटी मैच करेगी, लेकिन जैसा मैंने कहा मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। स्टूडेंट्स के लिए भी अच्छा रहेगा, जो स्टूडेंट्स रिसर्च बेस्ड कुछ करते हैं उनके लिए समय अच्छा रहेगा। तो आपके लिए सूर्य मिला जुला सा प्रभाव दे रहे हैं। सेहत का बहुत ध्यान रखिएगा। अगर पर्टिकुलरली सेहत की बात करूं तो नेत्र रोग यानी कि आँखों के रोग, इम्यूनिटी प्रॉब्लम्स, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे। उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। जल अर्पण करने से पहले उस जल में थोड़े सफ़ेद तिल और थोड़े चावल ये मिला लीजिएगा, वो जल अर्पण कीजिएगा। जल अर्पण करने के बाद गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। है पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए सूर्य महाराज आपके सातवें स्थान में यानी कि कन्या राशि में आके बैठ जाएंगे और एक महीने तक यहीं पर रहेंगे। सप्तम में सूर्य का आना बहुत अच्छा नहीं होता, मिला जुला प्रभाव देगा। मैं ये नहीं कह रहा कि हर चीज़ में बुरा होगा, लेकिन ज़्यादातर बुरे प्रभाव प्राप्त होते हैं। परिवार सुख की कमी आती है क्योंकि चौथे से चौथे में है, भावित भावम का प्रिंसिपल रखता है, तो परिवार सुख में प्रॉब्लम आएगी, यानी कि वैचारिक मतभेद बहुत होंगे, छोटी छोटी बातों को लेकर बहस होगी।
ईगो ईगो क्लैशेस बहुत होंगी। मैं बड़ा या तुम, किसकी घर में ज़्यादा चलेगी, कौन ज़्यादा स्ट्रांग है, हर चीज़ के हिसाब से पैसा हो, रुतबा हो, इन चीज़ों को लेकर घर में बहुत वाद विवाद होंगे, आपकी साइड से भी होंगे और आपके परिवार वालों की साइड से भी होंगे। तो सबसे पहले तो परिवार सुख में कमी प्राप्त होगी। सप्तम में है, मैरिड लाइफ के लिए अच्छे नहीं होते। मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स अवश्य आएंगी। जिनकी शादी की बात चल रही थी डिले हो सकती है। हो सकता है सब कुछ तय हो गया हो कि भाई सितंबर से अक्टूबर के बीच में शादी करनी है, लेकिन कुछ ना कुछ डिले आ सकता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। सप्तम के जो सूर्य होते हैं वो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट इस तरह से भी करते हैं कि व्यक्ति का ध्यान भटकता है, ऐसी चीज़ें वह कर जाता है जो मॉरली राइट नहीं होती, जो एक शादीशुदा व्यक्ति को, वो पुरुष हो या नारी, दोनों ही को नहीं करनी चाहिए। और ऐसा वो कर बैठते हैं जिसके कारण मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, अनिश्चितता आती है, स्टेबिलिटी की कमी आती है और थर्ड पार्टी सिचुएशन अवश्य बनती है यूजुअली जब भी सूर्य सप्तम में आते हैं, क्योंकि अपने करंट लाइफ पार्टनर से वह संतुष्टि हर तरह की नहीं प्राप्त होती, इसीलिए व्यक्ति कहीं और उनका ध्यान भटकता है। हो सकता है आपको इस समय शक भी हो जाए अपने लाइफ पार्टनर पे कि वो, कि वो कहीं पे और इन्वॉल्व हैं। सूर्य आपके लिए छठे भाव के स्वामी हैं। अब अगेन छठे भाव के स्वामी सप्तम में आ रहे हैं, तो ये भी बताता है कि मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स बहुत आ रही हैं। जो ऑलरेडी जिनकी मैरिड लाइफ प्रॉब्लम से गुजर रही थी, डाइवोर्स तक बात पहुंच सकती है। ये उनके लिए है जिनकी बहुत अंतिम स्थिति तक पहुंच गई उनकी मैरिड लाइफ की, भाई अब कोई और ऑप्शन है ही नहीं, दूसरा चांस भी नहीं देना, तीसरा चांस भी नहीं देना, तो डाइवोर्स तक बात उनके लिए पहुंच सकती है। लव लाइफ, लव लाइफ में चीज़ें ठीक ठाक रहेंगी, कहीं कहीं पे कम्युनिकेशन गैप आएगा लेकिन आप उसको सुधार लेंगे। जहाँ तक जॉब की बात है, उनके लिए सब अच्छा है, दसवें से दसवें बैठे हैं तो करियर में आगे बढ़ सकते हैं। बिजनेस के लिए भी ठीक है, बिजनेस में बिजी रहेंगे लेकिन पैसा आएगा, सब कुछ आएगा। कोई कॉम्प्लिकेशंस कानूनी चल रहे थे वो दूर हो सकते हैं। मैरिड लाइफ के लिए इसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे उनको कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे, यूरिनरी इन्फेक्शंस तंग कर सकते हैं और हार्मोनल डिसऑर्डर्स के साथ साथ जो महिला हैं उनमें यूट्रस की प्रॉब्लम और पुरुषों में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम ये भी तंग कर सकता है और हड्डियों से संबंधित रोग भी तंग कर सकते हैं। थोड़ा सा रोग को लेकर, हेल्थ को लेकर आपको कॉन्शियस रहना पड़ेगा क्योंकि इस समय बृहस्पति वक्री है, लग्न में है और बुध भी सप्तम में है, वक्री है, तो वक्री ग्रहों का प्रभाव है, सूर्य भी यहाँ पे आ रहे हैं तो प्रॉब्लम्स बढ़ा सकते हैं। उपाय क्या करना है? सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। जल अर्पण करने से पहले आपको उसमें थोड़ा सा कुमकुम डाल लेना है और फिर उस जल को आपने सूर्य देवता को अर्पण करना है और उसके बाद आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। आशा करता हूँ ये सूर्य महाराज के राशिफल का वीडियो, उनके गोचर का वीडियो आपको पसंद आएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।